आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक तरफ कोविड नाइनटीन अपने चरम पे है और दूसरी तरफ बिहार में इलेक्शन होने वाले हैं। नवंबर में इलेक्शन है और आपको पता ही है कि अमेरिका में भी नवंबर में इलेक्शन है, बट हम बिहार की बात करेंगे। तो election commission ने गाइडलाइंस इशू कर दी हैं। भैया इलेक्शंस की बात है ना, कैंपेनिंग कैसे होगी, कैसे नॉमिनेशन फाइल होगा, कैसे आप वोट करेंगे, तो आप देख लीजिए बिहार में कैसे इलेक्शन होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, अब आप इसको इकतीस अगस्त तक ही अवेल कर सकते हैं, तो जल्दी करिए, ये डेट गई तो ऐसा ना हो कि दुखी हो आप, तो इसीलिए आप इसको बिल्कुल अवेल करें। सेरेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, ट्विटर पे ये मेरी आईडी है, दोनों ही जगह आप सवाल पूछ सकते हैं मुझसे। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ध्यान रखिएगा अभी इस समय मेरे साढ़े नौ हजार सब्सक्राइबर हैं, मेरे फेक चैनल पे भी साढ़े नौ हजार है, तो थोड़ा देख के ज्वाइन करिएगा। तो election commission ने क्या बोला, गाइडलाइंस इशू कर दी है कि जनरल इलेक्शंस कैसे होंगे। जनरल इलेक्शंस और बाय इलेक्शन, जब तक कोविड नाइनटीन है, जब तक वैक्सीन नहीं आती, तब तक तो हमको ऐसे ही जीना पड़ेगा। तो डोर टू डोर कैंपेन होगी और जो यहां पे कैंडिडेट्स भी कैंपेनिंग करेंगे, कैसे वोटिंग होगी, ये सब बताया जाएगा इसमें। अब जो इंसान वोट करने जा रहे हैं, जो हम हैं वोट करने जाएंगे, पहली बात तो यह है कि मैक्सिमम हजार वोटर्स ही अलाउड है पोलिंग स्टेशन पे। पहले कितने थे, पंद्रह सौ वोटर्स आ सकते थे, वोट कर सकते थे, लेकिन अब कोविड नाइनटीन के चलते इसको हजार तक कर दिया है। अब हर वोटर को यहां पे मास्क पहनना तो जरूरी है, मास्क के बिना तो आप आ ही नहीं सकते, आप वोट कर ही नहीं सकते, ठीक है। हालांकि कुछ समय के लिए आप मास्क उतार सकते हैं क्योंकि आइडेंटिफिकेशन होता है ना। मान लीजिए कि भैया आपका नाम है, आपका चेहरा है, कोई आपकी जगह वोट दे गया मास्क पहन के मिलता जुलता, फिर ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी? ऐसा नहीं होगा ना। तो आइडेंटिफिकेशन के लिए थोड़े समय के लिए आपको मास्क उतारना पड़ेगा, लेकिन मास्क पहन के जाना है भैया, वरना भैया वोट नहीं दे पाओगे। उसके बाद फिर थर्मल स्क्रीनिंग, ये तो आपको पता ही है कि थर्मल स्क्रीनिंग तो होती ही है। जैसे ही आप कहीं पे भी आप एंट्री कर रहे हैं, चाहे मॉल में कर रहे हैं, चाहे कहीं पे भी, वो लगाते हैं ना आपके चेहरे पे, तो थर्मल स्क्रीनिंग तो होगी, टेम्परेचर पता चलेगा उसके। उसके बाद हॉल रूम प्रीमाइसेस जो है, कहीं पे भी जो भी जैसे ही आप एंट्री करेंगे, जहां पे भी वोटिंग होगी वहां पे थर्मल स्क्रीनिंग और सैनिटाइजर, सोप, वाटर सब अवेलेबल होगा। वोट करके तुरंत सैनिटाइजर, अरे वोट करके क्या यार, जैसे ही एंट्री करोगे पहले तो सैनिटाइजर से, हाँ सैनिटाइजर लगाओ और उसके बाद थर्मल स्क्रीनिंग होगी, फिर जाके वोट करो। फिर भैया जब वापस आना ना तो एक बार और सैनिटाइजर लगा लेना। सोशल डिस्टेंसिंग तो आपको मेंटेन करनी ही है, ये तो होम अफेयर्स की जो गाइडलाइंस है उसके हिसाब से कहीं पे भी आप जा रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग, और ये तो इलेक्शन का मामला है तो दो गज की दूरी बनाए रखें। वैसे आप फोन पे सुन सुन के अब तो आपको रट भी किया होगा <laughs> कि कितने गज की दूरी बनाए रखनी है। फिर यहां पे जैसे जो बड़ा हॉल्स है, अब देखिए जितना बड़ा हॉल होगा उतनी ज्यादा भीड़ हो सकती है, तो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स को प्रॉपरली यूटिलाइज किया जा रहा है कि नहीं, प्रॉपरली इंश्योर किया जा रहा है कि नहीं, इसका भी ध्यान रखा जाएगा। व्हीकल्स के बारे में, अगर आप गाड़ी से आ रहे हैं तो वहां पे भी मूवमेंट को बहुत अच्छे से कंट्रोल किया जाएगा। उसके बाद नॉमिनेशन, ये तो चलिए जनरल गाइडलाइंस होगी हमारे लिए। अब हम देखते हैं जो नॉमिनेशन फाइल करने आ रहा है, मुझे इलेक्शन लड़ना है, मैं नॉमिनेशन जाके फाइल, फाइल करूंगा, तो ये प्रोसेस जो होगा ये ऑनलाइन होगा। फिजिकल फाइलिंग के लिए आप अगर जा रहे हैं तो दो इंसान आपके साथ जाएंगे, इसके साथ नहीं जाएंगे, पूरा जत्था लेके नहीं चलेंगे। होता है ना कि अक्सर लोग जब नॉमिनेशन फाइल करने जाते हैं, मतलब जो पॉलिटिशियंस इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, तो पूरी बारात लेके चलते हैं। ऐसा लगता है कि बस इलेक्शन जीत ही गए। अब ऐसा नहीं होगा, कोविड नाइनटीन है तो सिर्फ और सिर्फ दो ही लोग जाएंगे। और जो इसमें भी सबसे पहला आपका ऑप्शन यही कि आप ऑनलाइन फाइल कर दीजिए, वो बेस्ट रहेगा, जाना भी नहीं पड़ेगा। लेकिन जो फिजिकली प्रेजेंट है उनके साथ खाली दो और लोग होंगे, ठीक है, कैंडिडेट को खाली दो ही लोग अकंपनी करेंगे। उसके बाद जितने भी वोटर्स हैं उनको ग्लव्स दिए जाएंगे, ग्लव्स दिए जाएंगे, साइन करना पड़ेगा ना रजिस्टर पे, ईवीएम बटन दबाना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इस पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है कि जो वोटिंग होती है ईवीएम पे बड़ा अभी विवाद चला था ना, हालांकि एक साल पहले मैं वो, मैंने वो लेक्चर कवर किया था, बट बहुत विवाद चला था, ईवीएम हटाना चाहिए नहीं हटाना चाहिए, तो उस पर मेरा पूरा लेक्चर है, आप देखिएगा। तो जितने भी वोटर्स हैं उनको ग्लव्स दिए जाएंगे, ईवीएम को आप टच करेंगे तो ग्लव्स पहन के टच करो, सेफ रहेंगे। अब ये तीसरा पॉइंट देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को टेम्परेचर ज्यादा हो, 100 से ज्यादा टेम्परेचर हो या 99 से ज्यादा टेम्परेचर हो, मैं आपको बताता हूं कि एक बार मेरे साथ अभी इनफैक्ट रिसेंट घटना है कि मैं एक जगह गया था और मेरी थर्मल स्क्रीनिंग हुई, तो मेरा जो टेम्परेचर था वो 98.1 आ रहा था। तो उसने बोला कि हम आपको अंदर नहीं जाने देंगे। मैंने कहा क्यों? उसने कहा कि आपको तो 98.1 आ रहा है। मैंने कहा अरे मेरे भाई, तुम इतनी बड़ी फार्मेसी चलाते हो, तुमको इतना नहीं पता कि एवरेज टेम्परेचर 98.6 होता है। तो ध्यान रखिएगा कि 98.98 ये इतना नॉर्मल, 99 तक भी नॉर्मल है, 100 तक प्रॉब्लम है, 100 तक यानी कि आपको बुखार है। तो जिनका टेम्परेचर ज्यादा होगा ना, उनको आखिरी घंटे में आओ, अभी मत वोट करो। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है और बहुत अच्छी चीज भी है। क्या आप समझे मैं कहना क्या चाह रहा हूं? मैं कहना यह चाह रहा हूं कि जिनका टेम्परेचर, मान लो किसी का टेम्परेचर 100 से ज्यादा है या 99 से ज्यादा है, अब वहां पे क्या होगा कि आप आखिरी घंटे में वोट करने आओ, अभी मत वोट करो, क्योंकि आखिरी घंटे में भीड़ बहुत कम रहती है। और इसमें वो भी होंगे जो पेशेंट क्वारंटीन्ड हैं, उनको भी last hour of the poll में, और उसमें हेल्थ ऑफिशियल्स प्रेजेंट होंगे, हेल्थ ऑफिशियल वहां पे प्रेजेंट होंगे और प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जाएंगे, तब आप आइए अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा है या आप क्वारंटीन्ड है, ठीक है।
उसके बाद डोर टू डोर कैंपेन कैसे होगी? कैंपेनिंग होती है ना, हमको मतदान करना, मतलब हमको वोट देना, ये सब बोलते हैं जितने भी पॉलिटिशियंस होते हैं, घर घर जाते हैं, हाथ जोड़ते हैं और उसके बाद जब इलेक्शन जीत जाते हैं उनका तही पता नहीं रहता। इतनी बढ़िया बात है। तो सार्केस्टिकली कह रहा हूं यार, सीरियस मत ले लेना। पांच लोग खाली अलाउड है, ठीक है, पांच लोग ही कैंपेनिंग करेंगे, ये अच्छी बात है। आमतौर पे जब कैंपेनिंग होती है तो बहुत लोग, मैंने बताया ना काफी लोग होते हैं। खैर ये अलाउड भी है, होने भी चाहिए भैया, आप इलेक्शन लड़ रहे हैं तो आपको दिखाना है ना वर्चस्व, आप जीतेंगे कि नहीं। तो अभी खाली पांच लोग अलाउड हैं। बिहार में कंडीशन बहुत खराब है, बिहार पे मेरा सेपरेट लेक्चर है, आप देखिएगा कि वहां की कंडीशन खराब होती जा रही है, ठीक है। और आपको तो पता ही है कि अभी एक महीने पहले ही पूरा बीजेपी का ऑफिस ही, उसमें सत्तर लोग कोविड नाइनटीन कोविड पॉजिटिव, तो पूरे ऑफिस को ही सील कर दिया गया था। इलेक्शन के चक्कर में कैंपेनिंग हो रही थी। तो अब यहां पे election commission ने बोला है कि बस पांच लोग डोर टू डोर कैंपेन करेंगे, पांच व्हीकल से ज्यादा, पांच गाड़ियों से ज्यादा अलाउड ही नहीं है रोड शो में। पब्लिक रैलीज करना है। सबसे पहले तो यहां पे डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर्स जो आपको बोलेंगे उस हिसाब से आपको चलना पड़ेगा, हमने जो बोला है उस हिसाब से आपको चलना पड़ेगा। ज्यादा व्हीकल्स जो हैं वो रोड शो के लिए, पब्लिक रैलीज के लिए अलाउड नहीं है। हर डिस्ट्रिक्ट में नोडल ऑफिसर डेजिग्नेट किया जाएगा और ये देखेगा कि कोविड नाइनटीन के जो रूल्स हैं, सेफ्टी मेजर्स हैं, उसको लिए जा रहे हैं कि नहीं। अब रिटर्निंग ऑफिसर की बात करते हैं, पता है ना रिटर्निंग ऑफिसर कौन होता है? चलो मैं बता देता हूं। देखो भैया, रिटर्निंग ऑफिसर वैसे हर देश में रिटर्निंग, जहां पे इलेक्शन होंगे वहां पे रिटर्निंग ऑफिसर होगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें रिटर्निंग ऑफिसर होता है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है जो इलेक्शन कंडक्ट हो रहे हैं ना, पार्लियामेंट्री या असेंबली इलेक्शंस हो रहे हैं, विधानसभा या लोकसभा, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी रिटर्निंग ऑफिसर के ही ऊपर होती है कि ये इलेक्शन कैसे कंडक्ट करवा रहा है, काउंटिंग क्या है, प्रोसेस क्या है। एम लक्ष्मीकांत पढ़ो, बहुत बढ़िया से उसमें election commission के बारे में बताया गया है। आपको बता दूं कि रिटर्निंग ऑफिसर जो है ये बेसिकली एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है, मतलब ये ओरिजिनली हमारे संविधान में नहीं है, ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है। Representation of the people act 1951 के तहत इसको बनाया गया था और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ये पूरे इलेक्शन को देखे, पोलिंग काउंटिंग प्रोसेस कैसे हो रहा है और validity of the ballot papers, मतलब जो वोट हुए हैं वो सही है कि नहीं, ये सब इसके पास पावर होती है। ठीक है, election commission जो होता है, election commission of india, वो नॉमिनेट करता है रिटर्निंग ऑफिसर को हर असेंबली और पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसीज के लिए। तो रिटर्निंग ऑफिसर्स के लिए क्या है, रिटर्निंग ऑफिसर, अब देखो ऐसा है कि आप इलेक्शन, ये तो चलिए कैंडिडेट्स की बात हो गई, हम जो वोट करने जाएंगे, लेकिन मान लो कि जो वहां पे वोट करवा रहे हैं उन्हीं को कोरोना वायरस के सिम्टम हो, तब आप क्या करेंगे, तुरंत उनको क्वारंटीन किया जाएगा और इनके पास reserve polling counting and other staff होगा। आप समझ रहे हैं कि अगर मान लो किसी को भी कोई स्टाफ है जिसको कोरोना वायरस के सिम्टम मिले, उसको हटा के तुरंत दूसरे ऑफिसर को लाया जाएगा या दूसरे स्टाफ को लाया जाएगा। ये आप समझे।
बहुत बढ़िया। उसके बाद जो रिटर्निंग ऑफिसर का चेंबर होगा उसके बाद अच्छा खासा स्पेस होगा ताकि वो चीजों को पूरा कर सके, जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको पूरा कर सके। ये इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस थी और इसमें सब कुछ कवर किया है Election Commission ने। अब आप देख लीजिए कोरोना, ये कल की एक्चुअली न्यूज है, तो 1.15 लाख केसेस हैं बिहार में और बिहार तेजी से ऊपर की तरफ जा रहा है। हालांकि बिहार में डेथ रेट बहुत कम है, 570 के करीब भी मौतें हुई हैं कोरोना में, तो डेथ रेट बहुत कम है, लेकिन फिर भी बिहार बहुत तेजी से, भागलपुर की स्थिति तो आपने देखी बहुत खराब है। अब तो ये हम देख रहे हैं कि थोड़ा बहुत कंट्रोल में आ रहा है, लेकिन फिर भी देखना तो पड़ेगा। और यहां पे बिहार की जो, बिहार के जो इलेक्शन है उसमें नीतीश कुमार, देखो बिहार की पॉलिटिक्स मैंने कवर की है, नीतीश कुमार की बायोग्राफी, लालू प्रसाद यादव की बायोग्राफी, रामविलास पासवान, पूरी बिहार की पॉलिटिक्स कवर की हुई है, वो आप देख लीजिएगा। तो बिहार में जो चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड है और बीजेपी है और कांग्रेस है, ये सारी मेजर पार्टीज हैं और ये सब बोल रही है, भाई बीजेपी तो बोलेगी ना, उनके पूरे ऑफिस को ही सील कर दिया गया। नीतीश कुमार, यहां पे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके कैंडिडेट्स को कोरोना हो रहा है ना, तो सब बोल रही हैं इलेक्शन को पोस्टपोन कर दो माई बाप। देखिए इनका एक रीजन ये भी है ना, अब गाइडलाइंस में देखिए वर्चस्व आप बहुत ऐसा है नहीं कि पूरी भव्य तरीके से आप पूरा रोड, रोड शो में आपको पता है ना रैली कैसी होती है, हेलीकॉप्टर से जा रहे हैं, गाड़ियों का जत्था निकल रहा है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। अब बिहार में क्या है, कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ रहे हैं, Election Commission ने बोला है आप ज्यादा धूमधाम से बहुत कैंपेनिंग नहीं कर सकते। तो पार्टीज, तो ये भी इनका एक रीजन है कि पार्टीज चाहेंगी कि इसको एक्सटेंड पोस्टपोन कर दिया गया जाए, ताकि जब इलेक्शन हो कोविड के बाद तब हम दोबारा से जैसे नॉर्मली करते थे वो कर सके। और दूसरा रीजन ये भी है कि कोविड भी फैला हुआ है, ठीक है, रिस्क भी बहुत ज्यादा है फैलने का कोविड नाइनटीन, किसी को कोरोना हो, माइल्ड भी कोरोना, एसिम्टोमेटिक, एसिम्टोमेटिक केस हो तो आपको पता नहीं है ना किसको कोरोना है, तो ये भी, तो ये कुछ रीजंस हैं और ये गाइडलाइंस थी। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। तो भैया एहतियात बरतिए, अगर आप बिहार में रहते हैं तो ध्यान से वोट करने जाइए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.